हेलो एवरीवन वेल्कम बैको नवर चैनल कोडविद विनिता तो आज के इस वीडियो के अंदर हम रिस्पॉंसिव जो नेव बार है वो हम देखने वाले हैं तो मैं आपको दिखा देती हूं आज हम क्या कुछ सिखने वाले हैं फर्सली हम एक नेव क्रिएट करेंगे कुछ यह इसी टाइब से उस पे ऐसे होवर चो इफक्ट है बिल्ख लैसे इस तरीके से हम हो अवे इफक्ट गरेंगे चिक dlatego पर मुझेट करेंगे इसको जैसे में चोटा करोंगे उसी तरेके से जो नैवबार रिस्पोंसिव होते जाए बहुत जरूरत हो ना-एबबार के रिस्पोंसिव करनेंगे हैं को पता कि हर वैबसाइट के बदाने फ Sug no Matter और होती ही हूती है लेकिन अगर मैं किसी वेबसाइट को अपने फोन के अंदर ओपन करते हूं तो वो मुझे कुछ ही स्ट्राइब से दिखाई देगी दिखाती हुमा को के स्ट्राइब सापको दिखाई देगी तो उसके रिस्पॉंसिव बनाना होता है कि डिफरेंट डिवाइस के अंदर अग सी तक plastic यह रखेंज पना उने बनाने वाले हैं तो मैं आपको दिखा ज़ती कितना कुछ कोड़ है यह ज्यार कुछ है नहीं तरह में सिंपल इतनी सी सी लिट है णोखी तीन जार-line के स्क्रिप्टर आपको दिखा देती हुझ बहुत ही कम जो है इसकी CSS है और दो ही मैंनी media screen लगारखिए है अब यह media screen होता है इसको responsive बनाने के लिए काम आता है यह मैं आपको बताओंगे किस तरीके से इस वीडियो की हम शुरुवात करते हैं तो फर्सले आप वो करना कि यहां जाकर आप अपनी फाइल कर लेज़ेगा तो मैं यहां जाकर अपने फाइल कर देती हूं मैं लिखती हूं क्या r thé responsive diplomacy nevठ spun type dash dot html के name से मैं इसको सब्सक्राइब करती हो respond 한다 html की हमारी file एक मारामी हो गई है इसको यहां से अठाते हैं और स्क्रीन इस जूम करती हूं ताकि को उछ यह से दिखा truth यहां से दिखाए दे अ को shift के साथ exclamation mark तो यह जो है आपके सामने बोलर प्रेट आपके सामने आजाएगी टाइटल में डालना चाहते हूं यहां पर रिस्पोंसिव नैव रिस्पोंसिव मैं अधिन स्पेलिंग को तो यह मैंने इसके अंदर डाल दिया और आपको बोडी के अंदर आना है कुछ डिव इसके अंदर जाएगे एक लिए इसके अंदर मैं आइड भी दिना चाहोंगी एक बता हुँगि कहां यूज होगे आपके आइड मैं देती हूं यहाँ पे क्या माई मैं टॉप अनधर आइची कह बना वगारते है इसके अंदर मुझे क्या करना है इसके अंदर जो मुझे कांटेंट लि हो जाओगे उसको मैं simply अभी ऐसा कुछ है नहीं तो मैं सिर्फ हैश करके डाल देती हूं ठीक है और यहां मैं क्या लिखती हूं यहां मैं लिखती हूं अब ऐसे यह से क्ट्रोल दी के साथ ही मैंने खुद का बना रखा है दिखा दोंगी शोट्ट कैसे बनाते हैं अब फटाफर से मैं इसके अंदर चेंज कर लेती हूं लाइक होम के बाद आपको क्या चाहिए अब आउट के बाद आपको यहां क्या चाहिए अपनी हिसाब से कुछ में डाल दे प्लेस कमेंटर के जरूर बताना तो यहां पे मैंने इतना लिख दिया है अभी दिखाते हूं कुछ किस टाइप का अभी फिलहाल आपको नजर आ रहा है उसके लिए यहां पे जाएंगे लाइव सर्वर को उपन करेंगे तो दिखा लेती हूं कैसा अभी जो कंटेंट है आ इसा प्रेस करते हो तो कैसे यहां पर इसको क्या करना वर्ड रेप करो ताकि कंटेंट आटोमेटिक आपका अटजस्ट हो चाहिए ठेक है अब हम चलते हैं यहां पर यहां पर आईकन लेना होगा जो हमें बार का वह आइकन दिखाई दे रहा है न तो इसके लिए मैं आपे जा लेती हूं और जो कुछ भी implement करेंगे हम जो javascript लगाएंगे तो उसके लिए आपको बदेख ओन क्लिक इवेंट होता है यानि कि क्लिक करें तो हम वहां पहुच जाएं तो इसके लिए हम लोग ओन क्लिक इवेंट लगाएंगे और यहां पर मैं फंक्शन का नेम देना चा आईकन CDN यह पर CDN जाना है यहां पर एक website यह वाली CDN.js यहां जाके आपको जो है एक बड़ लिंक डाल देना है लिंक डालेंगे तभी तो हम उसको ले पाएंगे तो यहां जाके आप क्या करो यहां से करोगे तो script tag में ले लेगा यहां से करोगे तो link में लेगा तो मैं यहां गई में फिर लिंक आप आपको पता है टेक के अंदर डालते हो तो जो टाइटल है उसे उपर मैं यहां लिखती हूं लिंक लिंक साइल शीट और अदर आप उसको पेस्ट कर दो तो जो यह है आपका फॉंट ओसम का आ गया मुझे क्या करना है वह बार लेना है तो उसके लिए क्या करूंगे यहीं जाओंगे यहां इसको बैक करते हैं जो यहां CDN था इसको मैं यहां से क्रोस करके मैं यहां पर आइक मैं तो आप क्या मैं बार लिखन मैं बार लिखने से वह आ जायगे तो यह बला क्लिक करो यहां इस लिंक की आपropy करो प mention कट्यूंग्य और आपको दिखाते हों अभी कुछ सो नजर आए गया कु कुछ सब्सक्राइब हम मिर्ण आगका है इसको साइड बाइसाइब हम र binge कहा रहा है यहां यहां पर टाइटिल की बाद यहाँ जाकर चाम а इंटर्नल सेस में इंप्लिमेंच करने वाले हो अब करना क्या हो से पहले जो युनिवर्सल स्लेक्टर है उसको यहां जाओ आप इस लेक्ट करो स्टार से एंजीरो कर दो यहां कि मार्जिना फस्ली जीरो कर दो ताकि और अटोमेटे के आधर जो स्पेस हो ना ले पैडिंग क्या कर दो जिरो कर दो क्या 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 कर दो क्यों जरूरी है यह मैं बहुत सब्सक्राइब आपको बढ़र बॉक्स कर दो अब यहां आना है मैं करना क्या है इसको पूरे बैक्ग्राउंट कलर देना है तो बोड़ी में जाते ह को एक फोड़ा हलका शेयर दिना चाहूंगे तो पर करो कि यह आ जायगा यहां जाकर हलका सा जो यहरा है मैं अच्छ। इसलेक्ट करते है तो बोड़ी कि अंदर हमने यहां पर Ctrl-C मैंने कर लिया है और यहां जाके डॉट लगा के उसको पेस्ट कर दोंगे टॉपने अब मैं जो भी इंप्लिमेंट करूंगी वह इस पूरे पूरे दिव पर इंप्लिमेंट होगा तो मुझे क्या करना है सबसे पहले मैं यहां लेखती हूं क्या बैक्ग्राउंट कलर जो है मैं इसको देती हूं क्या ब्लैक कलर देती हो बैक्राउंट कलर मैं देती हूं क्या इसको ब्लैक कलर जो है मैंने इसको पूरे दखो इतना जो है बैक्ग्राउंट कलर इसका आ गया है अब इससे आगे आते हैं अब हम एक जो लगाना है वो क्या ल लेफ्ट की तरफ रहें तो लेफ्ट की तरफ यह है आपके अब इससे अंदर करना है डिस्प्ले किस तरह को बता है डिस्प्ले यह करें आपका ब्लोक की तरह बहें करें तो इसको ब्लोक कर दिया है अब इससे आगे है इसके अंदर कलर कैसा हो जाए इनका कलर मैं चाहते हू क्ट करके हो गया इतना अब इसे है कि टेक्स्ट लाइं कहां चाहिए आपको इनका एक पैडिंग दे दे ढ करते हम लोग क्या टेक्स्ट डेक्वरेशन नन करके तो सारी जो अंडरलाइंग हैं के नीचे से वो चली जाएगी और फॉंट साइज आपको इनका भढ़ाना है तो मैं फॉंट साइज कर देती हूं कितना मैं कर देती हूं इसका 1.2 रैम पिक्सल में आपका 12 पिक्सल होगा तो मैं में तो इस को क्या यजंक मतलब थोड़ा तो या यह Arab का बहुष आपका यह तीक आपके एक ओपर hover करें, तो background color मैं कैसा चाहते हैं, background color मैं कैसा चाहते हैं, background color मैं कैसा चाहते हैं, तो green यहां पर कर देंगे, जैसे ही मैं hover करें तो इतना green आ जाएगा, पुरा ब्लॉक के लिए ले रहा है, लेकिन green मैं थोड़ी सी, तो dark shade I think देना चाहूंगे, यह चीक लग अब इतना होने के बाद, जो इसके अंदर है, content वो कैसा हो जाए, color तो ऐसे भी automatically white, अगर color change करना चाहते हैं, तो भी आप change कर सकते हूं, यहां पर color डाल के दिखा देंगे, आपको, की hover करें तो color कैसा हो जाए, आपका, जैसे मैं red कर देंगे, तो यहां पर red करूंगी, तो तो मेरे लिए enough है, अब इसा यह हो गया, transition, transition पर लगा, जैसे ले रही हो, तो एचानक से आ रहा है, तो थोड़ स्मूथली बहेव करेंगे, तो इसके ले लगते हैं, तो transition आपको कितना लगाना है, जैसे मैं, चाहते हूं, 0.3 second यह ले और कैसा ले आपका linear, 0.3 second, यहां द कि अब इसके तरहिesz लेगे कि तो इसके लगए किया करोती है यहां यहां कि आए तो ओने होगे क्या क्या यहां तो अ क्या अ हमार 178 001 यै क्या है हमारा जपर एक्टिवद वाला है उसको पर sculpt करें pop तो इसको टार्ग्राउंट कलर मैं यही चाहंगे कि यही जो है इसका बैक्राउंट कलर है तो यहां से में सो कॉपी करूँगे और यहां जाकर इसको पेस्ट कर दूँगे तो जो एक्टिव है वो इसी तरह के अपकर रहेगा तो और सारे होवर करने पे होंगे लेकिन यह पर class दिना icon इसको टार्गेट करेंगे तो इसको टार्गेट करते हम लोग यहां जाते हैं लिखते हैं हम क्या क्या है यह आपका top nav के अंदर क्या है उसे हमें टार्गेट करना है तो क्या करना है उसको दिखाये देते है तो यहां से गायब होजाएं यहां लगाते हैं तो मिडिया मैं लिखा यहां पर उसके बाद इस पर इंप्लिमेंट करना है यहां पर हम मिनिमम और मैक्सिमम विर्थ लेते हैं अब यहां जाते हैं कि मैक्सिमम मैक्सिमम जो विर्थ है वो कितनी हो कम से कम जो मैक्सिमम विर्थ है वो कितनी हो कम से कम जो मैक्सिमम विर्थ है वो कितनी हो करो राइट क्लिक करो यहां से जाके इंस्पेक्ट करो जैसे इंस्पेक्ट करेंगे तो इस तरही किसे आपके सामने आ जाए और यहां पर इस ओप्षिन पर जाना होता है अब देखो अब यहां तक इतना ठीक कर रहा है तो इतना ठीक है लेकिन जैसे जैसे मैं इसको लेकिया तो यहां पर जो नमबर चल रहे ना उसको देखवा तो यह हीट कर रहा है कहां कम से कम जाती हूं इतना फ्रेस दो रहे 600 तक का स्पेस रहे मैक्सिमम में जाता ज्यादा 600 पिक्सल उना चाहिए उससे कम होते ही वह कुछ और बन जाए तो इसको हम क्या करेंगे यहां पर हम ले लाएं देखती है यहां पर जो दो टोपनाव को मैंने हैं बैगराउन कलर दिया है इह यह देना है मुझे डॉट टॉपन व को टार्यट में ठीक कर रुका है क्रूपने का बैकगराउं wellness मैं लगा देथे को नहीं तो पढ़ने पर नहीं लगा दे Kyoto क्यों भी और कुछ नही तो देखो, overflow hidden, यह लगाने से आपका बैगरांड कोलर आजाएगा, अब इतना बना लिए अब हम चाहते हैं, इतना बना लिए इतनी असाइज हो तो कम से कम यह बार आ जाए, तो वह बार हमें बनाने हैं, उसके लिए हम रिस्पॉंसिव लगाते हैं, वहां से आपने देख तो अब हमें क्या करना है, मैक्सिम भी 600 पिक्सल तक है, अब हमें क्या इंप्लिमेंट करना है, हम चाहते हैं, जो dot top nav है, ठीक है, उसके जो anchor tag है, उसमें कम से कम home वाला तो रहना चाहिए, यह वाला और यह वाले सारे रिमूव हो जाएं जैसे कि इसके अंदर है, home वाला है यह और सारे के सारे नहीं है, उसके लिए हमें none property लगानी होती है, तो top nav के anchor tag को select करें कि हमें करना क्या है, कि not property हम यहां लगा देंगे, उसका जो first child है, तो first child आपको पता है, home है, तो मैं यहां पर क्या लिख लेती हूँ, first child लिख लेती हूँ, जो उसका first child है, उसको छोड क्या हो जाए, सारे के सारे display none हो जाए, तो मैं देखाती हूँ, आपको display और यहां आपको लिख देना, none, तोर सारे के सारे क्या हो जाएंगे, यहां से चले जाएंगे, सिर्फ इस first child को छोड़ कर ठीक है, तो मैंने इसको यहां से select कर लिया है, अब क्या चाहते है, जो dot top nav क जो क्या है, आपका dot responsive में बताऊंगे, कहां जो यह class आपको जाएंगे, dot responsive के अंदर, जो dot icon है, उसको क्या कर दे, उसकी dot top nav के icon को कर लेते हैं, अभी में responsive आपको लगा के दिखाऊंगी, तब मैं आपको बताती हूँ, ठीक है, इस responsive को यहां साइट आदो, अब करना क्या है पर जाएंगे, dot top nav का जो a के अंदर, देख में दिखा देते हैं, जैसे dot top nav है यह, और उनका जो a यह है, और उसके अंदर class icon है, हमें उसको target करना है, ठीक है, dot top nav का a, और फिर उसके अंदर dot icon, अब इसको करना क्या है, आपको यहां पे लिखना है, इसके अंदर, कहा फ्लो फ्ले व्लॉक तो इस खें अब इससे आगे हमे जो प्रापरडी लगानी तो उसके लिए आ हम करना क्या होगा यहां पर आपको लिखना है यह कंपलीर आपी मीजा स्क्राइं अब इसे भार आ जो यहां पर आपको लिगा reflecting at the rate, media screen, media screen के पाद आपको कितना maximum width चाहिए, मुझे इसके अंदर चाहिए, 600 pixel ही, and यहां पे आपको करना है, भी को step by step आप देख जाए, maximum width कितनी होनी चाहिए, आपकी, maximum जो width है, वो होनी चाहिए, आपके कितना, 600 pixel, चाहिए, maximum width आपके 600 pixel पे, क्या क्या implement हो, वो देखते हैं इसके अंदर, अब इसके अंदर आपको करना है, सबसे पहले, the dot top nav है, उसके अंदर एक class लगाना, आप क्या, dot responsive, चाहिए, बताओंगे, responsive class आपकी जावास्क्रिप्ट में लगेगी, अब इसके position को मैं क्या कर देती हूँ, इसके position को मैं कर देती हूँ, यहां से क्या, relative, च इसके बाद आप इसे भारा जाओ, जो dot top nav है, उसके अंदर, जो dot responsive है, अब उसके अंदर, जो dot icon है, उसके position को आप क्या कर दो, absolute कर दो, चाहिए, उसके position को आप लोग कर दो, absolute, और जब भी हम absolute लगाते हैं तो आपको पता है कि top, left, right, bottom, यह सारा value दे सकते हो, तो मैं right से उ अब इतना होने के बाद, आपको यहां लिखना है, क्या, dot top nav, top nav की अंदर, जो dot responsive है, responsive की अंदर, जो anchor tag है, ठीक है, स्पेस देखें, जो anchor tag है, उसको क्या करना है, आपको, आप चाहते है, वो क्या हो जाए, आपका float none हो जाए, यानि कि वो आपको दिखाई ही ना दे, जित इस पर click करे, तो वो कहां जाए, left की side आए, है ना, तो यहां पर हम क्या लिखेंगे, उसका text align हम लिखेंगे, यहां पर क्या, text align हम लिखेंगे, उसका left side, तो मैं इतना left side manage को कर दिया, इतना हमने implement कर दिया, अब हमें क्या करना है, simple JavaScript लगाने है, तो JavaScript के लिए आप यहां आ function के लिए, जो function लिखेंगे, my function, इसको यहां से करती हूं, copy करती हूं, तो किस के ओपर लगाना है, मुझे इस function के लगाना है, तो my function के लिखेंगे, यह लगा लें पर लगाते हूं, अब इसके बाद देखो, जब भी, को variable लो variable मैं x ले जाती हूं तो जो variable x है उसके बाद आपको करना है उसकी id को स्लेक्ट करना है तो मैं document.getelementbyid getelementbyid इसको स्लेक्ट करती हूं कुण सी id जो मैंने हापे id ती थी थी न top nav की इसको आपको यहां से क्या कर लेना है copy कर लेना है और यहां जाकर आपको in double course के अंदर इसको paste करना अब जो भी implement होगा उस dot top nav के ओपर implement होगा तो यानि कि अपने किया के अभी तक x के अंदर उस id को भी simply select कर लिया है अब इसके अंदर हम if lc condition लगाएंगे तो सब्सक्राइब मैं if लगाती हूं और triple का मतलब उसको data type को भी compare करता है ठीक है triple equal लगा के कौन सी class आपको लेनी होगी यह top nav की अगर उसकी जो class है अगर वो top nav है तो तो क्या हो दिखाती हूं इतना करने के बाद अगर वो top nav हो तो आप क्या दिखा दो यहां पे आप रैकेट्स लगाओ और उसको क्या करतो x.class name उसका जो class name है उसको equal कर दो किसके equal कर तो उसको आप responsive के प्लस है तो थोड़ी बहुत जबताने चीशलिए अगर ऐसा नहीं होता है तो else में क्या करें जो यहां पर x.classname लिलो वह आप लिलो .topname लिलो यह वाला जो दिखा दे तो मैं यहां क्या करती हूं यहां जाते हैं उसको paste कर देती हूं इतना मैं इसको कर दिया है इतनी सी जावा स्कृट आपको इसके अंदर लिखने है फटापर से देखने हैं क्या हमने क्या एक function चला है my function के नेम से फिर हमने क्या एक x के अंदर उसकी जो id है my.topnap की उसको प्रिया है फिर अगर इफ की condition अगर जो classname है वह .topnap है तो आप क्या कर दो उसको responsive बना दो साथ ही साथ अधरवाइस ऐसा नहीं है तो classname क्या कर दो आप topnap को select कर लो अभी आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा क्योंकि हमने क्या है यहां पर इसको color जो चेंज नहीं किया इकन का तो इसके लिए इतना आपने कर लिया अब आपने आपने देखो यह सारी की सारी जो प्रोपर्टी है आपने जावास्क्रिप लगा दी अपटाफर से हम लोग जो अपनी CSS है उसको देखते हैं पर देखते हैं किस अरी के से आपको दिखाई देगा तो फसली जो आपने यहां यहां उन किया था universal selector को अब उसके अंदर क्या तो तॉप नउमक के अंदर हमने ओफ्लो हीदन लगा दिया ग लगा दिया है कंण में लने सिलक डोवक कर द atac के इनक्त खेंटीय करते हैं पैड़िंग सिसे क्यों पर सत्रीके से हैं प्रोपर्पर्टी हो यहां प्रने इंप्लेमेंट को हमने से हम आद पर होगा है न्या है करने पर को नटरो करने पर कईसे वाइट हो जाए उसके मैं यहां नहीं कर दिया अब इसमील क्या है पर पिएम किया है उसको dónde उसको फिलाल के लिए दिस्पील कर दिया है रिलेस्ट किया इसके जो पॉजिशन को पॉजिशन को एक लिए और हमने शुझाड़न्सन नेटि करarpेशंट की तो है रージक कि यहां पर इस तरह के से कुछ दिखाए देंगा मैं अब आम को दिखा 20 के उन इसलिए क्या है यहाँ पर मैंने css वो मेडिया स्क्रीन लगाई है इसलिए यह जो है html है इसलिए स्क्रिप्ट आज की वीजिए आप मुझे कमेंट रखे जरूर बताना और इसी ही वीजिए पाने के लिए आप कमेंट करना ताकि मैं जल्दी से जल्दी ऐसी वीजिए लेक सकते हैं और इसे पहले मैंने text typing का एक animation की वीडियो के नहींतियो से जरूर आप चेक आउट करना थैंक यू अल